हेलो जी, वेल्कम तो माइस्टाल, माइफिटनेस, I am Ravik Sapra and this is the 6th week of my 13 weeks transformation challenge मैंने 13 weeks से challenge बनाया था कि मैं 10 kgs of weight और 4-6 inches of waist कम करूँगा अब almost half way आ चुके हैं में progress भी उसी ताफ बे चल रही है, बिल्कुल सही चल रही है 4.5 kgs मैं already lose कर चुका हूँ और 2 inches of waist मेरी कम हो गई है अब मैं इस week जार से अदा आपने core area पे ध्यान दूँगा बिकास जितनी में हम power लगाते हैं जो हम strengthening करते हैं strength training करने के लिए हमारा core strong बहुत जरूरी है क्यों? बिकास हम जब भी power निकालते हैं है आपने हंटर देखा होगा हंटर अपने whip से start होता है और point तक जाती है उसकी पूरी power वैसी हम जब अपनी body को move करते हैं तो पूरी body की power हमारे core area से निकलती है यह चीज मेंने आपने karate में से की दी कि जब हम punch करते हैं तो punch करते हैं हमारी body की power हमारी बॉड़ी की पावर इस कोरिया से कलती है तो हम मूव करेंगे हिप के साथ हिप के साथ हिप के साथ हिप करते है तो हमारी पावर डबल हो जाती है और जब हम कोरिया को यूज नहीं करते तो हाफ रह जाती है इसमें पावर कभी नहीं आएगी जब हम इसमें पावर कभी के लिए को स्ट्रॉंग होना जरूरी है बलकि आप देखेंगे अगर आपका को स्ट्रॉंग है तो कोई भी एक्ससाइज आप बहुत एजी ली कर सकते हैं क्यूं बिगाउज आपके अंदर एक स्टेबिलिटी आपको मूव करने में एक्ससाइज करने में किसी भी तरह का लोकस में रहेगा इसके साथ-साथ यह निया कि बागी चीज़ें नहीं करूंगा मैं अपनी बागी स्ट्रेंथ ट्रेंट्स ट्रेनिंग परी बैक की शोल्डर्स की चेस्ट की फोराम जो लेक्स हो गए इन सबकी ट्रेनिंग भी मैं साथ-साथ करूंगा लेकिन मैं कोर पे जाए ध्यान दूंगा बाकी चीज़ों पर इफेक्टिवली कम ध्यान दूंगा तो चलो फिर टाइम वेस्ट ना करते हैं शिक्स वीक स्टार्ट करते हैं करते हैं करते हैं करते हैं करते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो करूँ साथ झाल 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 झाल